Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, आज मैं अमाशय यानी stomach, जिसे पेट भी कहते हैं, के बारे में डिटेल में बताऊंगी कि इसके कितने भाग हैं और इसके अंदर जो गैस्ट्रिक जूस रहता है उसके अंतर्गत कौन-कौन से एंजाइम्स, कौन-कौन से तत्व पाए जाते हैं और उसका क्या कार्य है, इसके बारे में डिटेल में बताऊंगी। जैसा कि दोस्तों, पाचन तंत्र क्या है, इसके कौन-कौन से अंग हैं और श्वसन तंत्र क्या है और ब्लड से रिलेटेड सभी टॉपिक एंड हार्ट से रिलेटेड सभी टॉपिक के बारे में वीडियो बना चुकी हूँ। ये सभी वीडियो चैनल के anatomy and physiology के Playlist में मिल जाएगा, उसको आप वॉच कर सकते हैं। एंड दोस्तों, यदि आप Physical Education के किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स का प्रिपरेशन सिलेबस के अकॉर्डिंग किसी भी स्टेट का कर रहे हैं, TGT, PGT, KVS, NVS, CLT का, तो मेरे चैनल पे सभी वीडियोस सिलेबस के अकॉर्डिंग है। सभी वीडियोज को आप वॉच कर सकते हैं, अपनी तैयारी को बेहतर बना सकते हैं। एंड दोस्तों, 100 से अधिक प्रीवियस ईयर के एमसीक्यूज क्वेश्चंस के वीडियो बनाए जा चुके हैं, उसका प्रैक्टिस करना न भूलिएगा। तो दोस्तों चलिए जानते हैं आमाशय यानी stomach क्या है। जैसा कि दोस्तों, जो भी हम खाना खाते हैं सबसे पहले हमारे मुंह में जाता है। मुंह में 4 से 5% भोजन का पाचन हो जाता है और मुंह के अंदर टायलिन नामक एंजाइम पाया जाता है। जैसे कि हमारे लार ग्रंथि पाया जाता है मुख में, मुख से टायलिन नामक एंजाइम और लाइसोजाइम निकलता है। और जो टायलिन नामक एंजाइम होता है वह हमारे मुख के अंदर भोजन के रासायनिक पाचन का कार्य करता है और कार्बोहाइड्रेट को स्टार्च में बदल देता है, कार्बोहाइड्रेट का पाचन करता है टायलिन। और जो लाइसोजाइम होता है वो भोज्य पदार्थों के साथ आए हुए हानिकारक जीवाणुओं को मार देता है। और जो हमारे दांत और जीवा होते हैं वो मुख गुहा के अंदर यांत्रिक पाचन का कार्य करते हैं। और उसके बाद मुख के बाद हमारा जाता है भोजन कहाँ पे, मुख के बाद हमारा भोजन जाता है ग्रास नली यानी आइसोफेगस में, जो मुख गुहा को आमाशय से जोड़ती है, जिसे भोजन होकर आमाशय में पहुंचता है। और आमाशय में आने के बाद जैसे कि दोस्तों आमाशय के 3 भाग होते हैं, कार्डियक, फंडिक, पाइलोरिक। जो कार्डियक होता है वह एक कार्डियक एक कपाट होता है, पाइलोरिक भी एक कपाट होता है। जो कार्डियक होता है वह भोजन को ग्रास नली से आमाशय में लाता है इस द्वार के रास्ते, और वापस ग्रास नली में नहीं जाने देता है। और जो पाइलोरिक कपाट होता है वह भोजन को आमाशय से छोटी आंत में भेजता है, यानी वापस आमाशय में नहीं आने देता है।
अब बात करेंगे दोस्तों अमाशय में पाया क्या क्या जाता है। जैसे कि जैसे ही हमारा भोजन पेट में यानी अमाशय में यानी स्टोमच में पहुंचता है तो उसका मिलन किससे होता है? गैस्ट्रिक जूस से यानी कि जठर रस से मिल जाता है। और यहाँ पे क्या पाया जाता है दोस्तों? गैस्ट्रिक ग्लैंड यानी जठर ग्रंथि पाया जाता है। और जठर ग्रंथि से क्या स्रावित होता है? गैस्ट्रिक जूस यानी जठर रस स्रावित होता है। जबकि जठर रस जो है वो रंगहीन अम्लीय तरल है, यानी इसका पीएच मान जीरो दशमलव नौ से एक दशमलव पांच होता है। जैसे कि दोस्तों जिसका पीएच मान सात होता है वह उदासीन होता है, और जिसका सात से ज्यादा होता है वह क्षारीय होता है, जिसका सात से कम होता है वह अम्लीय होता है। ये ध्यान में रखिएगा। तो हमारे आमाशय में गैस्ट्रिक ग्लैंड यानी कि जठर ग्रंथि पाया जाता है। इस जठर ग्रंथि से गैस्ट्रिक जूस यानी जठर रस स्रावित होता है और इस जठर रस में HCl पाया जाता है और एंजाइम्स पाए जाते हैं। जो HCl होता है वह उसे हाइड्रोक्लोरिक एसिड कहते हैं, ठीक है। वह आगजेंटिक सेल से स्रावित होता है। और दोस्तों यह चार दशमलव चार परसेंट भाग होता है गैस्ट्रिक जूस का यानी जठर रस का, और जो एंजाइम्स होता है वह निन्यानवे दशमलव छः परसेंट भाग होता है। एंजाइम्स जो है वो भोजन को पचाने में मदद करता है। सबसे पहले हम जानेंगे HCl क्या है। HCl यानी हाइड्रोक्लोरिक एसिड। जैसा कि दोस्तों HCl इतना इतना गर्म है, जैसा कि जो तेजाब होता है उससे भी ज्यादा गर्म। यदि वह HCl बाहर निकाल के आप अपनी त्वचा पर रखेंगे तो त्वचा को वह जला देगा। तो HCl जो होता है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड जो होता है, वह भोजन के साथ आए हुए जहरीले पदार्थों, कीटाणुओं तथा कंकड़ पत्थर को गलाकर नष्ट कर देता है तथा निष्क्रिय एंजाइमों को सक्रिय एंजाइमों में बदल देता है। ये कार्य करता है हमारा HCl, हाइड्रोक्लोरिक एसिड। और जठर रस में क्या पाया जाता है? एंजाइम्स। एंजाइम्स क्या होता है? यह भोजन को पचाने में मदद करता है। जठर रस का निन्यानवे दशमलव छह परसेंट भाग केवल एंजाइम होता है। एंजाइम में कौन कौन से एंजाइम स्रावित होते हैं दोस्तों? यह pepsin, rennin, gastric lipase and mucin इससे स्रावित होता है। जो पेप्सिन होता है वह HCl की उपस्थिति में प्रोटीन से संबंधित भोज्य पदार्थों पर क्रिया करके उसे पेप्टोन में बदल देता है। और जो रेनिन होता है वह दूध को कैसीन में बदल देता है। जैसे कि दोस्तों जो रेनिन होता है वह नवजात शिशुओं में ज्यादा पाया जाता है।
एंड जो गैस्ट्रिक लाइपेज होता है वह कम मात्रा में उपस्थित होता है और गैस्ट्रिक लाइपेज जो है फैट्स यानी वसा को, जिसे वैज्ञानिक भाषा में लिपिड भी बोला जाता है, को पचाता है। यानी कि गैस्ट्रिक लाइपेज क्या करता है, वसा को पचाने यानी फैट्स को पचाने का काम करता है। और जो म्यूसिन होता है, म्यूसिन जो है आमाशय की आंतरिक दीवारों पर परत बना करके HCl के प्रभाव से रक्षा करती है। नहीं तो जब म्यूसिन नहीं होता तो HCl जो है आमाशय की दीवार को काट देता। जैसे कि दोस्तों हमको भूख कब लगती है, जब हमारे आमाशय में यानी पेट में जब खाना खत्म हो जाता है तो केवल HCl बचता है और HCl जो है क्या करता है, आमाशय की दीवारों को काटने लगता है। उस समय जब ऐसा करता है तो जो म्यूसिन होता है इस चीज से आमाशय को बचाता है, ठीक है, और जिससे हमारे आमाशय की रक्षा होती है। अगर बहुत समय तक आप खाना नहीं लेंगे तो यह HCl जो है धीरे धीरे आमाशय की दीवारों को काटने लगेगा और म्यूसिन खत्म होने लगेगा। एंड दोस्तों कहने का तात्पर्य है कि यहाँ पर आमाशय में कार्बोहाइड्रेट का पाचन नहीं होता है, प्रोटीन और वसा के पाचन की शुरुआत यहाँ पे होता है। कहाँ पे? आमाशय में, ठीक है। तो आपको ध्यान में ये रखना है कि आमाशय में कार्बोहाइड्रेट का पाचन नहीं होता है, इसमें पेप्सिन प्रोटीन का पाचन करता है, रेनिन दूध का पाचन करता है, गैस्ट्रिक लाइपेज वसा का पाचन करता है। तो यहाँ पे कार्बोहाइड्रेट का पाचन नहीं होता है, प्रोटीन व वसा के पाचन की यहाँ पे शुरुआत होती है आमाशय में, स्टोमच में। इस प्रकार आमाशय में पचे हुए भोजन को काइम कहा जाता है। फिर भोजन स्टोमच से निकलता हुआ किसके रास्ते? स्टोमच से निकलता हुआ पाइलोरिक कपाट के रास्ते छोटी आंत के पहले भाग डोडिनम में पहुंचता है। और उस समय डोडिनम यानी कि ग्रहणी भी कहते हैं डोडिनम को, उस समय ग्रहणी यानी डोडिनम की दीवार में क्रमाकुंचन गति होती है, यानी कि ग्रहणी की दीवार में क्रमाकुंचन करके छल्लेदार तरंगे प्रवाहित होती हैं, जिससे भोजन धीरे धीरे आगे बढ़ता है, ठीक है। छल्लेदार तरंगे यानी कि घाटी गति और दोलन गति करती हैं, करते हुए वो धीरे धीरे भोजन जो है आगे बढ़ता है। तो इस प्रकार दोस्तों उसके बाद छोटी आंत में आ जाता है और छोटी आंत के पाचक रसों और पित्त रस, अग्नाशयी रस आदि से डुओडेनम में मिलता है, उसके बारे में नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी। तो ये था आमाशय के बारे में, आमाशय की संपूर्ण क्रिया विधि, कौन कौन से एंजाइम्स निकलते हैं, कौन कौन सी क्रिया होती है, इसको हमने जाना। तो दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में छोटी आंत के सभी भागों के बारे में डिटेल में बताऊंगी कि भोजन छोटी आंत में जा करके जो डोडिनम होता है वहाँ पे पित्त रस और अग्नाशयी रस की नली जुड़ी होती है। वहाँ पे भोजन का पित्त रस से और अग्नाशयी रस से जुड़ा मिलन होता है, यानी कि जब आमाशय से जाता है वहाँ पे तो अग्नाशयी रस और पित्त रस से मिलता है। उसके बाद उन सबसे क्रिया करने के बाद ही आंतरीय रस यानी आंत्र रस के साथ मिलता है। उसके बाद भोजन अवशोषित होकर के जाता है, जो बचा हुआ मल होता है बड़ी आंत में चला जाता है। छोटी आंत में संपूर्ण भोजन का पाचन और अवशोषण दोनों होता है, ये ध्यान में रखिएगा। भोजन का पाचन प्रारंभ हो जाता है मुख से ही, और भोजन का पूर्ण पाचन होता है छोटी आंत में, और भोजन का पूर्ण पाचन और अवशोषण भी होता है छोटी आंत में। तो दोस्तों आई होप कि आपको ये समझ में आया होगा। एंड दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए दोस्तों, और बने रहिए मेरे चैनल पे सिलेबस के अकॉर्डिंग तैयारी करने के लिए। एंड दोस्तों फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।